वीडियो थोड़ा बड़ा है मगर आसानी के साथ समझना है तो पूरा देखें आज हम शुरू करेंगे कोश्चन नमबर 4 का 19 से ठीके यह रहा हमारा सवाल ठीके यहाँ पर जो है हमें थोड़ा समझने की जरुवत हैं यहाँ पर मैं आपको बताओं किस तरह से यहाँ पर अगर हम LCM लेंगे तो LCM लेने पर यह बहुत बड़ा होने वाला है थोड़ा से अगर हम इसको चेंजिंग करेंगे तो यह मारे लिए थोड़ा इजी हो जाएगा ठीके वो किस तरह से यहाँ पर आप देखे एकस माइनस वान है यहाँ भी क्या एकस माइनस टू है तो आप बता सकते हैं इस पर से छोटा को न है देखिए यहां एक से 1 घटा रहे हैं और यहां पर एक से 2 घटा रहे हैं तो यह ज़्यादा घटा रहे हैं तो यह छोटा होगा और यह कम घटा रहे हैं इसलिए यह थोड़ा बड़ा होगा ऐसे समझने के लिए है तो यहाँ पर हम यह करेंगे जो 1 है इस 1 को हम चेंज करके लिखने वाले है 1 के जगा पर हम इस तरह से लिखेंगे जो बड़ा है x-1 इसे हम घटाएंगे छोटे वाले को x-2 को यह 1 के जगा में मैंने लिखा नीचे में जिस तरह उसी तरह से x-1 into x-2 आपके जहन में सवाल होगा कि 1 के जगा में इस तरह कैसे लिख सकते हैं तो आप देखें इसको अगर हम simplify करेंगे तो 1 होगा किस तरह से x-1 हुआ फिर minus x होगा ठीक है फिर यह minus minus plus 2 होगा plus 2 होगा तो यह minus x और plus x कट जाएगा और minus 1 है और यहां पर क्या होगा plus 2 minus 1 plus 2 कितना होगा minus 1 और plus 2 होने से घटा होगा 2 से घटेगा तो 1 होगा और plus 2 इसलिए plus sign होगा तो 1 को हम इस तरह चेंज करके लिख सकते हैं ऐसे लिखेंगे क्यों क्योंकि अगले जो लाइन में हम बनाने वाले तो यह थोड़ा easy हो जाएगा किस तरह से हम देखेंगे आगे इसी तरह हम यहां भी करेंगे यह हम किस तरह लिखेंगे नीचे में जिस तरह उसी तरह लिखना है x minus 2 into x minus 3 बड़ा कौन सा है यह बड़ा होगा x minus 2 क्योंकि इससे हम कम घटा रहे है इससे हम घटाएंगे छोटे वाले को x minus 3 को यह भी हो जागा 1 तो 1 के जगा हम चेंज करके यह लिख रहे है इसी तरह तीसरे में भी हम करेंगे x minus 3 into x minus 4 यहां भी हम क्या करेंगे उसी तरह से x minus 3 minus x minus 4 equals to 1 जश्ट आपको क्या करना कि पहला वाला को पहले लिख देना minus लिख दूसरे वाला को फिर लिख देना यहां भी उसी तरह यहां भी उसी तरह से ठीक है फिर ऐसा करके फिर क्या करेंगे हम इसके बाद मैं आपको बताओ कि इस तरह यह minus यह है और नीचे में इंटू तो हम क्या कर सकते हैं अलग-अलग कर सकते हैं ये वाला बटा ये वाला कर सकते हैं फिर माइनस देकर ये वाला बटा ये वाला कर सकते हैं किस तरह से एक्स माइनस 1 बटा नीचे वाला एक्स माइनस 1 इंटू एक्स माइनस 2 यह करेंगे ठीक है फिर minus यह वाला बटा यह वाला करेंगे x-2 बटा x-1 इंटू x-2 ठीक है फिर पलस इसमें भी उसी तरह से करेंगे हम x-2 बटा x-2 इंटू x-3 फिर minus देकर यह वाला बटा x-3 बटा फिर यह नीचे वाला जैसा वाई चाहिए x-2 इंटू x-3 फिर पलस यह भी उसी तरह करना है हमें x-3 बटा x-3 इंटू x-4 फिर minus देकर यह लिखता हूं x-4 बटा x-3 इंटू x-4 equals to 1 by 6 आपके जहन में सवाल पैदा होता है कि इस तरह minus है और नीचे में बटा है तो हम किस तरह ऐसे क्यों लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हैं कि अगर आपको इजी ली पता होगा तो यह आप एक याद रखें जैसे ए-b बटा bc लिखा हुआ है ए-b बटा bc लिखा हुआ है तो यहाँ से हम कैसे लिख सकते हैं अगर हम इस लिख सकते हैं यह लिख लेंगे तो bc होगा ुपर में हो जागा e minus b तो इसको हम चेंज करएं च सहसे दो हिसा में Antonio सकते हैं ठीक उसी तरह से हम यह – 1 लीख लिख है तो हम लीख तो हम तोह सकते 2 एंस में यह वाला बटा नीचे वाला minus फिर यह वाला बटा नीचे वाला तो ऐसे देखने में आपको लगर इतना बड़ा हो गिया है लेकिन यह आसान है कि किस तरह से देखें x-1, x-1 उपार नीचे कड़ जाएगा यहाँ पर x-2, x-2 कड़ जाएगा यहां पर भी x-2 x-2 कर जागा उपर नीचे यहां भी कर जागा x-3 x-3 यहां पर x-3 x-3 यहां पर x-4 x-4 तो यह क्या होगा यह होगा 1 by यह होगा 1 by x-2 फिर minus यह होगा 1 by x-1 फिर plus यह होगा 1 by x-3 फिर यह होगा 1 by x-2 यह होगा 1 by x-4 यह होगा minus 1 by x-3 equals to 1 by 6 अब मैं आपको बता दू के अब आपको क्या करते हैं यहां से डाइरेक्ट इस लाइन पर चले आते हैं ठीके लेकिन यहां दो लाइन इसके बारे पता नहीं होता कि यह कैसे आया है तो अगर आप चाहें तो अपने आसानी के लिए इस लाइन के बाद आप डाइरेक्ट इस लाइन पर भी आ सकते हैं अगर आपको पता चलिए हैं यहां पर आपको समझ में आना चाहें किस तरह करेंगे 1 by x minus 1 है यहां x minus 2 है तो इसमें छोटा कौन सा है x minus 1 यह बड़ा है क्योंकि 1 गटा रहे हैं यहां पर और x minus 2 ज्यादा गटा रहे है यह छोटा है तो यह जो 1 by x minus 2 है यहां पर आजाएगा 1 by x minus 2 उसके बाद फिर minus यह हो जाएगा 1 by x minus 1 ठीक है जो यह छोटा जो हमें समझ में आ रहा है इसको हम पहले लिखेंगे 1 by x minus 2 फिर minus देकर 1 by x minus 1 यहां पर लिखेंगे ठीक इस तरह यहां पर भी देखें 1 by x minus 3 फिर minus यह वाला 1 by x minus 2 इसके बाद पलस 1 by x minus 4 यह छोटा है इसको पहले लिखें फिर minus 1 by x minus 3 equals to 1 by 6 फिर यहां पर देखें यहां पर कुछ कट जाएगा असान है माइनस वन बैक्स माइनस टू है यहां भी पलस वन बैक्स माइनस टू है यह कैंसल हो जाएगा उसके बाद यहां देखें माइनस वन बैक्स माइनस ट्री है 1 by x minus 1 इसको बाद में लिखेंगे 1 by 6 इसके बाद हम LCM लेंगे जिस तरह लेते हैं 1 by 6 इन दोनों के LCM क्या होगा इन दोनों को into कर देंगे आसानी के लिए इन दोनों को into करने से LCM हो गया x से इसको divide करेंगे ये वाला कड़ जाएगा बचेगा x minus 1 x minus 1 से 1 को into करेंगे x minus 1 होगा इसको bracket में लखते हैं फिर minus x minus 1 से इसको into करेंगे ये वाला कड़ जागा जो से में बचेगा x minus 4 x minus 4 से 1 को into करेंगे x minus 4 bracket मैं इसलिए इस्तमाल गया क्योंग यहाँ पर minus है तो ये sign बदनने वाला है ठीक है और x minus 1 फिर minus x ये minus और minus plus 4 by नीचे में into कर ले x x को into करेंगे x square होगा फिर x से minus 1 को into करेंगे minus 1 x होगा 1 लिखने की जरूवत नहीं फिर minus 4 से x को into करेंगे minus plus minus 4 x होगा फिर minus 4 से minus 1 को into करेंगे minus minus plus 4 से 1 को into करेंगे 4 होगा equals to 1 by 6 उपर में देखे minus x है और यहाँ plus 6 ये cancel हो जाएगा फिर क्या होगा minus 1 है और plus 4 है तो यहाँ पर plus 4 है और minus 1 है plus है और minus है इसलिए घटा होगा 4 से गया 3 4 बड़ा इसलिए plus sign होगा नीचे में क्या होगा x square minus x से और minus 4 x से दोनों minus इसलिए जुड़ जाएगा 4 और 5 minus 5 x plus 4 equals to 1 by 6 इसके बड़ा हम क्या करेंगे तिरिशा जारब करेंगे यह वाला 1 से इंट होगा इसी तरह होगा same x square minus 5 x plus 4 6 3 से इंट हो जाएगा 18 हो जाएगा 6 3 18 फिर हम क्या करेंगे इसको left side में लेकर आएगे x square minus 5 x plus 4 यह 18 लेट साइड में आगा plus 18 है minus 18 होगा equals to 0 right side में रखेंगे और x square minus 5 x plus 4 और minus 18 यह दोनों नमबर है minus से पला से 18 से 4 गिया 14 18 बड़ा इसलिए minus होगा equals to 0 फिर हम middle term के तरीका से इसको तोड़ेंगे 14 और वाने 14 है कम 14 14 को हमें इस तरह से तोड़ना है दो नमबर में के जिनको इंटू करने से 14 होगा और घटाने से यह sign क्या घटा होगा है घटाने से 5 होगा तो क्या क्या होगा 7 होगा 2 होगा 7 दूने 14 7 से 2 घटाएंगे 5 होगा तो इसके जगा में हम चेंज करेंगे 5 के जगा में क्या लिखना हमे 7 घटाओ 2 यह पांच हो जाएगा उसके बत एक से एक से लिखे फिर माइनस चाओदा इक्वल्स टू जीरो और एक स्क्वार फिर माइनस से एक्स इंटू करेंगे से एक्स फिर माइनस से एक्स को इंटू करेंगे टू एक्स फिर माइनस चाओदा इक्वल्स टू जीरो इन दोनों से एक सफस्ती प्रहुच को फ Saudara साथ होगा इसके पाद यहां डोनों में, एक सम्स सेवन दोनों में आ गए मैं इसको इसको appears पैसे कंूल लेंगे यहां से x का value क्या होगा plus 2 right side में जाएगा minus 2 इसलिए x का 2 value क्या होगा 1 value होगा 7 1 value होगा minus 2 यह answer question number 4 का 20 यह हमारे equation है यहां पर अगर हम इन दोनों का LCM लेते हैं तो भी यह बनेगा ठीक है लेकिन यहां पर हम थोड़े से अगर changing कर ले थोड़ा हमारे लिए आसान होगा वो क्या है मैं दिखाता हूँ आपको यह जिस तरह मुसी तरह लिखेंगे a by x minus a plus b by x minus b equals to यहां पर आप देखें यहां क्या है 2C है ना तो 2C को हम इस तरह लिख सकते हैं c plus c c को c के साथ जोड़ेंगे तो कितना होगा 2C होगा तो इसी 2C को हम तोड़कर c plus c लिख लेते हैं ठीक है नीचे में x minus c और यह left side में equal to के left side में जैसा उसी तरह लिखाएंगे a by x minus a plus b by x minus b equals to यहां पर मैंने इससे पहले भी पताया थे आपको यह c plus c ौ नीचे में कहा है bağ x minus c यहां पर हम दो हिंसा में तोड़ सकते हैं c ķू यह वाला नीचे वाला और फिर plus c dil तोड़कर लेंगे यह c Vasak बोकुने को लेंगे ओ और यहे पालस होग़ और फिर उपर में C plus C होगा, तो इसको तोड़ कर दो हिस्सा में हम तोड़ लिए, ऐसा करने से क्या फायदा है, यहाँ पे थोड़ा हम यह करेंगे, कि एक पार्ट को हम इधर लेकर आएंगे, और एक पार्ट को इधर हम इस तरफ के एक पार्ट को उधर कर देंगे, ठीके, क्या करेंगे, इस तरफ ay x-a को रखेंगे, जिस तरह यह था उसी तरह, equal to के right side में, इस c by x-c को हम left side में लेकर आएंगे, equal to के left side में, यहाँ plus sign है, left side में आएगा, minus हो जाएगा, minus c by x-c, ठीके, equals to लिखेंगे, right side में, पलस c by x-c, उसी तरह लिखेंगे, c by x-c, इसके sign क् पलस यहां भी मैंने पलस लेखा है ठीक है उसको लिखिने के जरूत नहीं और left side में b by x minus b जो है equal to left side में इसकwinning right side में कर देंगे यह sign पलस है कि minus ho जाज़ागा minus b by x minus b जब अब हम इसको right side में लेकर चले गए दाइने तरब सेके बाद हम LCD में knows wage भी और इस तरब भी यालसियम क्या हैगा इन दोनों को इंटू करने से एलसियम हो जाएगा एकस माइनस से इन दोनों को इंटू करने से एलसियम इससे इसको डिवाइड करेंगे तक्सीम करेंगे तो x-a से x-a कड़ जाएगा बचेगा x-c उससे a को into करेंगे ठीक है तो a से इसको into करेंगे कितना होगा a into x-c एक बार लिख लेते हैं ठीक है फिर minus x-c से इसको divide करेंगे तो x-c से x-c कर जाएगा बचेगा x-a x-a से x-c को into करेंगे c को तो c into x-a इसी तरह right side में भी करेंगे x-c और x-b calcium क्या होगा इन दोनों को into कर देंगे bracket मिलिके into करेंगे x-c into x-b इससे इसको divide करेंगे x-c कर जाएगा जो same है बचेगा x-b इससे c को into कर देंगे तो c into x-b फिर बीच में minus x-b से इसको divide करेंगे तक्सीम करेंगे x-b कर जाएगा जो same में बचेगा x-c उससे b को into करेंगे b into x-c इसके बाद जो उपर में into करना है वो into करेंगे और यहाँ पर into करेंगे क्या होगा इससे c into ओगा ac फिर minus c into फिर minus c into cx फिर minus c इससे minus say into होगा तो यह minus minus plus होगा c से into होगा तो क्या होगा c ए भी लिख सकते हैं और ए c भी लिख सकते हैं तो चुक्छे a पहले याता है बाद में c आता है तो a c लिख लेंगे ठीक है अच्छा नीचे में आप देख लिए यहां पर मैंने यह एक पार्ट को इधर किया ऐसा क्यों किया यहां पर देखे आप नीचे में नीचे x-e है यहां भी into x-c यहां भी x-c x-b तो नीचे equal to के इधर नीचे में x-c है और equal to के right side में x-c यह दोनों सेम हो गया यह दोनों हम काट सकते हैं क्यों काट सकते हैं बता दे यहां पर x not equal to c लिखवा तो जब ऐसा लिखवा तो हम यहां पर x-c x-c काट सकते हैं ठीक है इसके बाद नीचे में क्या रहा है यहां पर x-e रहा right side में क्या होगा यहां भी into करेंगो उसी तरह उपर में c से x into क्या होगा c x होगा फिर minus c से b into क्या गर होगा c b भी लिख सकते हैं b c लिख लेंगे आसान होगा b पहले आता c बाद में फिर minus b से x into होगा b x फिर b से c into होगा उससे पहले minus minus plus b c होगा और नीचे में क्या बचा x minus b इसको bracket कर लेते हैं उसके बाद आप उपर में simplify करेंगे देखें यहां पर minus c और plus c यह कट जाएगा दोनों से में यहां भी देखें आप minus b c और plus b c होगा दोनों पर दोनों से में तो यह चैंसल हो जाएगा ठीक है यहां पर क्या बचा? x minus c x नीचे में x minus c इधर क्या बचा? c x और minus bx नीचे में x minus b ठीक है? अब उपर में देखें आप यहां पर दोनों पर x common आ रहा है ना दोनों में X, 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 लेकिन यह x कटेगा नहीं, क्योंकि हम उस वक्त काट सकते हैं, जब यह 0 नहीं होगा, ऐसा यहाँ पर कोई condition में लिखा होना है, कि x not equal to 0 नहीं है, इसलिए इस x को हम भूल से भी नहीं काट सकते हैं, अगर काट देंगे तो एक हमारा answer गलत आएगा, इसलिए हम इसको उसी तर x minus b into हो जागा, x into a minus c, यह वाला इससे into हो जागा, उसको एक बार हम लिख लेते हैं, ठीक है, equals to right side में यह दोनों into हो जाएगा, यह रहेगा और इसके साथ यह into हो जागा, x into c minus b into x minus a, और इसके बार हम क्या करेंगे, यह right side में जो कुछ उसको left side में लेकर आएगे, और right side म जैसा वैसे लिखते हैं, x into a minus c into x plus, sorry, x minus b, और यह जो कुछ भी है, यहाँ कौन से साइने, plus है, यह left side में आगा, minus हो जागा, minus, और जो कुछ है, उससे तरह लिखेंगे, x into c minus b into x minus से equals to right side में 0 हो गया, फिर यह एक टर्म हो गया, यह टेक टर्म हो गया, इन दोनों में इसको हमें काम करते हैं, third bracket में लिखेंगे, असान होगा हमारे लिए, x बाहर आगिया, common, क्या बचेगा, यह दोनों बचेगा, a minus c into x minus b, फिर minus, यहाँ इन तीनों में से x बाहर common आगिया, बचेगा, यह दोनों, इन दोनों को लिखेंगे, c minus b into x minus a equals to 0, अब देखे, x यह into यह पूरा, यह दोनों into और क्या होगा, 0 होगा, यहाँ से हम क्या बोलेंगे, यह दो यह x 0 होगा, either x equal to 0 होगा, ठीक है, तो x का एक value होगा, अगर हम x को पहले ही काट देते हैं, यहाँ पर यह x equal to 0 नहीं आता, तब हमारा एक ही value आता, तो हमारा गलत होता है, ठीक है, यह तो value होगे x equal to 0, दूसरा क्या होगा, यह bracket में जो कुछ है, यह फिर यह 0 होगा, ठीके, और यह into a, और a minus c into x minus b, minus c minus b into x minus a, यह पुरा 0 होगा, यहां से भी हम x का दूसरा value निकालेंगे, किस तरह into कर ले पहले, a से x into होगा, a x होगा, फिर a से b into होगा, इसलिए plus a का plus, और य c into होगा, minus, यहां plus, minus c into होगा, cx, फिर c से minus c into होगा, minus b, तो minus minus plus c into होगा, cb होगा, उसको bc लिख ले, into में हम अब bc लिखेंगा, कोई फरक ने पड़ता, उसका दूसरा minus है, minus, उसका दूसरा इधर into करेंगे, c से x into होगा, cx होगा, ठीके, उसके बाद, यहां पर एक चीज़ याद रखी है, minus है, इसलिए, यहां sign होने वाला है, तो हम एक काम करते हैं, एक बर bracket में लिख लेते हैं, ताकि हमारी रासानी होगा, cx, फिर c से a into होगा, तो क्या होगा, plus, minus, minus, ca मतलब ac हो जाएगा, ठीके, उसके बाद, minus b se x into होगा, क्या होगा, ब्रेकट बंद कर दी, equals to 0, और, यहां पर यह जो है, उसी तरह लिख लें, ax, minus, ab, minus, cx, plus, bc, और यहां ब्रेकट से पहले क्या है, minus है, minus है, तो यह minus सबसे into होगा, तो minus cx होगा, यह sign change होने वाला है, इसलिए, यह समझना जरूरी है, यह minus, यह minus into होगा, तो क्या होगा, minus minus plus, ac हो जाएगा, फिर यह minus, minus into होगा, minus minus plus, bx होगा, फिर यह minus, minus, plus into होगा, minus, plus, minus, ab, इसलिए, मैंने ब्रेकट को इस्तमाल किया थे, यहां पर, अगर हम डायेट करना चाहे, तो भी कर सकते हैं, हम उसको समझनी की जरूरत है, इसके बाद हम अब क्या करेंगे, जिसमें, जिसमें, x से, उसको left side में रखेंगे, और जिसमें, x ने, इसको right side में हम कर दें, ठीक है, इसमें, x से, इसको रखें, minus cx, इसमें, x से, minus cx, इसको रख ले, फिर इसमें, x, plus bx, इसको रखें, plus bx, और जिसमें, x ने, इसको right side में हम कर देंगे, ठीक है, equals to, minus a, b, इसको right इसको adjust अब प्राक एक तो क्या हो सिर्फाऩा प्राइच्टसस्राइब हो जाए है उसके बूंगर कर से बिसके और यह जब आवर एकने豪र denई इस्प उसके बाद line sonosa m redenट माइन चलिए से इसलम सेंड डोनों मैमें माइनप से यहां भी वा नहां यहां भी वान मैन सुन हो जागा टू हो जागा मानस ए रह गा माइनस की रहगा मैनस 2C यह पलप बड़ से यहां एबि दो बारे ऴार हैं फिर minus bc और minus ac इसके बाद यह सभी में x है, x को common निकालेंगे बाहर, यहाँ पर क्या बचेगा, a, यहाँ पर x बाहर आगिया, 2c बचेगा, यहाँ पर x बाहर आगिया, b बचेगा, equal to, यहाँ पर हो गया, 2ab, minus bc, minus ac, और, यहाँ x के साथ, into है, यह पूरा, तो सिर्फ x निकालना है, तो यह क्या हो जागा, right side में चल जागा, divide हो जागा, इसके नीचे आजागा, तो x equal to क्या होगा, यह जो right side में, इसी तरह उपर मेरेगा, 2ab, minus bc, minus ac, बचा, यह total चीज जो ब्रेकर में, यह right side में नीचे आजागा, divide हो जागा, a minus 2c plus b, ठीक है, इसको answer, यह हो गया हमारा answer, अब देखेंगे answer, तो यहाँ पर a plus b, पहले लिखा हो, उसे कोई फरक ने पड़ता, आप आगी पीछे कर सकते, sign change नहीं होना चाहिए, यह हो गया हमारा answer, इसलिए, x equals to x क minus ac, और बटा नीचे में, इसको हम change करके लिख लेकते हैं, फिर उसके बाद पहले से भी, फिर minus 2c, यह दोनों x का value हो गया हमारा answer, ओके, यह answer था, ठीक है, यह दो answer, तो यह math थोड़ा से बड़ा है, लेकिन आप इसको समझने की कोशिश करें, तो यह बिलकूल हमारे लिए आसान है, थोड़ा practice के जरूरत है, ठीक है, और हमें पता है, इसको कोई ना कोई math जरूर आता है, जो थोड़ा से बड़ा तो होता है, लेकिन यहाँ पे घबरानी की जरूरत नहीं है, बले हम यहाँ सबर से काम लेना है, थोड़ा से अगर हम आइस्ते आइस्ते, अगर step by step चाहे सही तरीका से बनाएंगे, तो हमारे लिए math बनाना कोई बहुत मुश्किल नहीं है, बलकि यह आसान ही है, हमें just sign का ख्याल रखना है, और सही तरीके का इस्तमाल करना है, इसके बाद यह रहा हमारा question number four का आखरी, एकीस वाला, बिल्कुल यह आसान है, यह पहले ही से पहले x into होगा, तो root 3 x होगा, फिर minus और यह plus into होगा, minus plus minus 2 x into हो जागा, फिर 2 x हो जाएगा, फिर plus 2 root 3 equals to 0, यहां 4 term होगिया, यहां पर हम क्या करेंगे, पहले 2 common लेंगे, दोनों में क्या common आएगा, x common आएगा, दोनों में x का च्छोटा power है, यहां पर x रहेगा, 2 x में से x बाहर आगा, यहां पर क्या रहेगा, root 3 रहेगा, x बाहर आगा, फिर इन दोनों में, यह minus होगा, इन दोनों में क्या common आगा, आप देखें, दोनों में x नहीं, x common नहीं आएगा, दोनों में 2 है, 2 common आजाएगा बाहर, तो यहां जो कुछ बचाएगा, यहां पर 2 x में से 2 तो बाहर आ गया एकस रहेगा यहाँ पर तु कॉमन आ गया बाहर यहां पर देखेए वाला सेम हो गिया यह दोनों में से common आ जागा बहार तो क्या आगा एक्स-root-3 जब common आएगा तो यहां पर यह बहार आ गिया common क्या बचेगा इक्स रहेगा फिर इसमें से यह x-root-3 common आगिया क्या रहेगा minus 2 रहेगा equals to 0 यह दोनों इन टोंका 0 हो रहा तो आधर यह 0 हो या फिर यह 0 हो गा आधर पहला ओला 0 हो गा यानि x-root-3 जिरो हो गा यहां से x का वेलू क्या आगा minus root 3 राइट साड में जागा तो पलस root 3 हो गा यह पलस और यह दूसरा वला 0 होगा x-2 equals to 0 और x equal to कितना होगा minus 2 राइट साड में जागा पलस 2 हो जागा इसलिए x का दो वेलू क्या क्या हो गया एक वेलू हो गया root 3 और एक वेलू हो गया तो यह हो गया हमारा answer ठीक है तो students आपको जो है यह question number 4 है question number 4 इसको आपको पूरे अच्छी तरह से आपको प्रेक्टिस करना है जो बनतर हों नहीं होता है कि इसमों से इन्हेंर इसमें से जब दो पश्यक्राइब्स ऑने कर्ना यह रहा है छेह संवा स्टलाइब चुछ है नहींूर root एप्लिकेशन 21 हो गया यहां तक आप करें एप्लिकेशन 21 एप्लिकेशन 14 आगे जो है यह अप्लिकेशन 15 है इसलों आप अच्छी दरह से प्रेक्टिस करें ओक्ये